Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मेरा नाम है वरदान गर्ग और कंटिन्यू करते हैं अपनी स्टडी को ऑफ Computer Science. तो यार जैसे आप लोग को पता है, हमारा फिलहाल Class: 12th का Computer Science का फिलहाल सेकंड Chapter चल रहा है, that is getting नहीं File Handling in Python, right, जिसमें हम काफी सारी चीजें देख चुके हैं और अब आ गए ऑलमोस्ट लास्ट पे। ऑल्दो हमारी कुछ चीजें बच गई हैं, ठीक है, पर ऑलमोस्ट आ गए हम लास्ट में टेक्स्ट फाइल के ऊपर। तो टेक्स्ट फाइल में हम आज देखने वाले हैं rename and delete a file using OS module. काफी सारी चीजें कवर कर चुके हैं, आज देखेंगे कि कैसे हम रीनेम और डिलीट कर सकते हैं। पर इसमें हमें जरूरत किसकी पड़ने वाली है, हमें इसमें जरूरत पड़ने वाली है OS module की, ठीक है। तो चलिए देखते हैं यार कैसे कर सकते हैं। So Python provides us with an OS module which has some built-in methods that would help us in performing the file operations such as renaming and deleting the file. Although OS module में बहुत सारे operations होते हैं guys. Even इसका खुद का एक open operation भी होता है, p open और open करके अलग-अलग operations भी होते हैं इसमें। आप इसमें, अ, directories वगैरह भी shift कर सकते हो, directories enter कर सकते, मतलब handle कर सकते हो, folder delete मार सकते हो, folder create कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हो OS module की मदद से। पर हमारे सिलेबस में वो सब चीजें नहीं है। हमारे सिलेबस में क्या है, हमारे सिलेबस में सिर्फ है रीनेम और डिलीट, कि रीनेम डिलीट कैसे कर सकते हैं। तो हम फिलहाल OS module की मदद से क्या करेंगे, ये सीखेंगे कैसे हम अपने टेक्स्ट फाइल में को या एक टेक्स्ट फाइल को रीनेम कैसे कर सकते हैं और उसको रिमूव करके डिलीट कैसे कर सकते हैं। तो वो हम देखेंगे इसकी मदद से। Now, in order to use this module, first of all, we need to import the OS module in a program and then call the related methods. तो इसको कभी भी रन करने के लिए सबसे पहले इसको इंपोर्ट करने की जरूरत है, तभी आप इसमें काम कर पाओगे, ठीक है। चलो, now rename method is what? So now this rename method is used to change the name of a file and accepts two arguments, that is the current file name and the new file name. तो rename आप कर सकते हो, rename का बहुत सिंपल सा सिंटैक्स है। यहां आपको लिखना OS। OS क्यों लिखना है, क्योंकि हम इसको इंपोर्ट करते हैं OS को। सो इंपोर्ट हम OS जब हम करते हैं तो OS नाम है। अब इस OS के अंदर एक, अ, मेथड है जिसका नाम है rename, तो os.rename हम यूज करते हैं और ये दो आर्ग्यूमेंट्स लेता है, दो आर्ग्यूमेंट्स हम इसमें पास करते हैं, एक तो करंट फाइल नेम और एक न्यू फाइल नेम, ठीक है। तो करंट जो भी फाइल है उस करंट फाइल का क्या नाम है वो चीज, करंट फाइल का क्या नाम है वो चीज, और नई फाइल का क्या नाम, मतलब नया फाइल नया नेम क्या देना चाह रहे हो, ठीक है। न्यू फाइल नेम आप पास करोगे नेक्स्ट में, मतलब ये न्यू हो जाएगा और ये ओल्ड हो जाएगा। पहले ओल्ड मतलब पहले करंट फाइल क्या है, अभी फिलहाल क्या नाम है वो डालना है, सच that उससे वो ढूंढ सके फाइल को, और फिर किसमें चेंज करता है, क्या नाम नया डालना है वो आप नेक्स्ट आर्ग्यूमेंट पास करोगे न्यू फाइल न्यू नेम। अच्छा, इसमें ये ध्यान रखना है इन्वर्टेड कॉमास में रखना है सब चीजें, ठीक है, गलती मत कर देना, ठीक है। तो ओल्ड नेम आपको इन्वर्टेड कॉमास में पास करना है, नया नेम आपको इन्वर्टेड कॉमास में पास करना है। सो ओल्ड नेम सर्च किया जाएगा और ओल्ड नेम को न्यू नेम से रिप्लेस कर दिया जाएगा, ठीक है। समझ में आया? Is this point clear?
ठीक है, तो ये आप यूज करने वाले हो, इसको जब आप यूज करोगे तो आपका बहुत आसानी से क्या हो जाएगा, रीनेम हो जाएगी फाइल। अब जैसे हमने अभी फिलहाल रीनेम देखा, इसी तरीके से रिमूव भी कर सकते हैं। ठीक है, तो रिमूव के लिए क्या करना है, we use the remove method to delete the file by supplying the file name और the file location that you want to delete. तो जिसको भी डिलीट करना है, रिमूव करना है, सिंपल क्या करना है, os dot remove लिखना है और फाइल का नाम डाल देना है, वो फाइल सिंपली रिमूव हो जाएगी। फाइल नेम मतलब एड्रेस के साथ। ठीक है, अगर करंट सेम फाइल में है तो सीधे सीधे नाम लिखो, इन्वर्टेड कॉमास में लिखना मत भूलना, इन्वर्टेड कॉमास में। ठीक है, तो इन्वर्टेड कॉमास में लिखोगे तो इस तरीके से फाइल रिमूव हो जाएगी। अच्छा, एक बात और ध्यान रखना, दोनों मेथड्स हैं, दोनों मेथड्स कुछ भी आउटपुट या रिटर्न नहीं करते हैं, दोनों ही रिटर्न क्या करते हैं, नन करते हैं। ये चीज भी प्रैक्टिकली आपको दिखाऊंगा। दोनों ही मेथड्स क्या रिटर्न करते हैं, दोनों ही मेथड्स नन को रिटर्न करते हैं। ठीक है, so just keep this point in your mind कि आप रीनेम कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो, रीनेम रीनेम यूज करके, रिमूव रिमूव यूज करके। ठीक है, अब ये कैसे कर सकते हो, कैसे होता है, प्रैक्टिकली दिखाऊंगा, तो फटाफट आ जाओ मेरे साथ मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पे और ये दोनों फंक्शंस मैं आपको दिखाता हूँ कैसे परफॉर्म कर सकते हो OS module के। ठीक है, आ जाओ। ओके गाइस, सो अब आ गए हम अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे और देखेंगे कि किस तरीके से हम एक अपनी फाइल को, Text File को रीनेम और रिमूव कर सकते हैं। ठीक है, तो यस, इसमें हमारे पास बाय डिफॉल्ट आईओ के ऑपरेशंस नहीं है, हमें OS module का यूज करना पड़ेगा। पर एक काम करता हूँ, सबसे पहले तो आपकी सिचुएशन बनाता हूँ। तो यहाँ एक नया फोल्डर बनाता हूँ और यहाँ मैं डालता हूँ rename and and what, okay ये नहीं है तो रीनेम अंडरस्कोर रिमूव, ठीक है, रीनेम और रिमूव देख रहे हैं अपन इसमें। ठीक है, और इसमें करूंगा क्या यार मैं, इसमें एक सबसे पहले तो एक Text File बना दूंगा। ठीक है, और जिसका नाम मैं दे दूंगा टेक्स्ट अंडरस्कोर फाइल। ठीक है, और यहां मैं लिखूंगा हे एवरीवन। ठीक है, हे एवरीवन रखूंगा। यहाँ पे फाइल सेव सेव कर दी और मैंने यहाँ रख दी। अब यहीं पे मैं क्या बनाऊंगा, यहीं पे एक और वीएस कोड मैं ओपन कर लूंगा इसी फोल्डर में, वीएस कोड इसमें इसी फोल्डर में मैंने ओपन कर लिया। यहाँ बनाया पाइथन डॉट पी वाई, ठीक है, बल्कि फाइल करता तो Python underscore file dot P Y. ठीक है, तो Python underscore file dot P Y बना दी मैंने इसमें। Right now what I am trying to do is, what I am trying to do is कि क्या मैं इसी फोल्डर के अंदर, मतलब आ, अच्छा एक काम करता हूँ, बल्कि इसको बंद करता हूँ, इसको मैं आपको दिखाऊंगा। ठीक है, मैं एक काम करता हूँ यहीं से ओपन करके दिखाता हूँ कि क्या मैं इस फाइल को रीनेम कर सकता हूँ। जैसे Text File लिखा हुआ है, क्या मैं इसका कोई लंबा चौड़ा सा नाम लिख सकता हूँ? तो आंसर इज येस, आप लिख सकते हो। कैसे, आपको क्या करना क्या है, सबसे पहले तो इंपोर्ट करना है OS module को। सो इंपोर्ट करिए, है ना, इंपोर्ट। अब हमने OS module के बारे में पढ़ा हुआ है, राइट, हमने OS module के बारे में क्लास इलेवेंथ में पढ़ा हुआ है फंक्शंस के अंदर, राइट, तो आपको शायद याद हो। तो इंपोर्ट OS किया मैंने, ऑल्दो मैंने रिवाइज भी कराया तो वो भी देख लीजिएगा। ठीक है, सो इंपोर्ट किया मैंने OS को। अब मैंने क्या किया, यहाँ पर मुझे रीनेम करना है, तो अब मुझे क्या करना है, इसको रीनेम करने के लिए मुझे एक ऑपरेशन परफॉर्म करना है, that is what, that is OS dot rename, ठीक है, OS dot rename operation perform करना। अब OS के अंदर बहुत सारे फंक्शंस हैं, इवन OS के अंदर पता है आपका अपना खुद का जो है फाइल ओपनिंग का भी फंक्शन है, पर वो क्योंकि आपके सिलेबस में नहीं है तो हम उसको नहीं देख रहे हैं, ठीक है। पर हाँ, रीनेम और रिमूव जरूर देखने वाले हैं कि रीनेम और रिमूव कैसे कर सकते हैं। तो OS dot rename करेंगे, है ना, OS dot rename करेंगे और मैं इसको रीनेम कर सकता हूँ। तो इसमें मुझे करना क्या पड़ेगा, इसमें मुझे दो आर्ग्यूमेंट देने पड़ेंगे। फर्स्ट आर्ग्यूमेंट जो अभी फिलहाल नाम, नाम है फाइल का, मतलब text underscore file dot T X T. अब सपोज कहीं और लोकेटेड है तो मुझे वहां लोकेशन पे जाके फिर करना पड़ेगा, है ना। और यहाँ पे फिलहाल मैं नाम दे दूंगा इसका नया नाम, तो नया नाम क्या है इसका, तो जब सपोज मुझे कुछ भी देना है, मुझे देना है सपोज अंडरस्कोर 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 और फाइल और फिर अंडरस्कोर अंडरस्कोर अंडरस्कोर, ताकि आप जो हो इसको रिकग्नाइज कर पाओ, डॉट टी एक्स टी। क्या मैं इसको परफॉर्म करूंगा तो इसका नाम चेंज हो जाएगा? लेट्स सी. अच्छा एक काम करता हूँ, इसका अंडरस्कोर जो है ना थोड़ा लिमिटेड करता हूँ, दो दो करता हूँ क्योंकि बाद में दोबारा चाहिए मुझे। एक दो, है ना, एक दो, दो दो मैं अंडरस्कोर डाल रहा हूँ, देखते हैं क्या हो रहा है। क्या रीनेम होगा, यहाँ नोटिस करिएगा स्क्रीन पे, ठीक है, लेफ्ट साइड में यहाँ नोटिस करिएगा। तो मैंने इसको परफॉर्म किया, देखो रन हो रहा है, ये रन होते देखना क्या होगा। देखा underscore underscore file underscore underscore dot T X T, नाम चेंज हो गया, परफेक्टली रन हो गया, और देखो नाम चेंज हो गया। अंडरस्टूड। तो इस तरीके से आप नाम चेंज कर सकते हो ओएस मॉड्यूल को यूज करके। यहाँ देखो, यहाँ पे भी देखो नाम चेंज हो गया, underscore underscore file underscore underscore use हो गया, है ना। तो अब ये जैसे आपने फाइल को रीनेम करने के लिए यूज किया, आप रिमूव भी कर सकते हो। और एक काम करते हैं, इसमें से हम ये भी देखते हैं कि ये आउटपुट क्या करता है, ठीक है। तो अब मैं इसी ओएस मॉड्यूल को वापस से रन करूंगा, ओएस, ठीक है, मतलब प्रिंट करूंगा कि हम ये देखना चाह रहे हैं रिटर्न क्या करता है। तो प्रिंट हमने किया, हमने किया ओएस डॉट रीनेम, ठीक है, ओएस डॉट रीनेम, और यहां मैं डाल दूंगा पहला नाम, तो विच इज अंडरस्कोर अंडरस्कोर, ठीक है, file underscore underscore dot T X T, और नेक्स्ट नाम क्या डाल दूंगा जो हमारा था यार नाम, which was what, text text underscore file, ठीक है। तो text underscore file dot T X T मेरा जो पुराना नाम था वही डाल दिया मैंने। तो देखते हैं यार क्या ये आउटपुट करेगा, है ना, रीनेम करेगा और क्या आउटपुट करेगा। तो इसने रीनेम देखो कर दिया text underscore file dot T X T, और इसने क्या दे दिया आउटपुट, नन दे दिया। मतलब ये क्या फंक्शन देता है, ये कुछ भी नहीं देता, ये नन रिटर्न करता है, तो वो भी ध्यान रखिएगा। अब जैसे मैं रीनेम कर सकता हूँ फाइल को, उसी तरीके से मैं रिमूव भी कर सकता हूँ। मतलब सीधे सीधे मैं यहाँ लिख सकता हूँ कि यार इस फाइल को रिमूव कर दो, डिलीट कर दो। तो देखो अभी फिलहाल इस फोल्डर के अंदर आपको दिख रहा है, इस फोल्डर के अंदर देखो ये टेक्स्ट फाइल दिख रही है आपको, बंद कर दिया मैंने। अब मैं इस फोल्डर को नहीं छेड़ूंगा, कुछ भी नहीं करूंगा। मैं पाइथन की मदद से, मतलब यहाँ पे पाइथन में ओएस मॉड्यूल की मदद से इस फाइल को रिमूव कर दूंगा। देखो कैसे, तो सिंपल सा, मुझे बहुत सिंपल सा, अच्छा ये भी देख लेंगे साइमल्टेनियसली कि ये प्रिंट मतलब ये आउटपुट क्या देता है, ताकि रिटर्न भी पता चल जाए मैं साइमल्टेनियसली, क्योंकि रिमूव करने के बाद दोबारा थोड़ी देख पाओगे। तो प्रिंट रिमूव भी कर रहा हूँ साइमल्टेनियसली और चेक भी कर रहा हूँ कि रिमूव कर रहा है नहीं कर रहा। सो रिमूव फंक्शन मैंने कॉल किया, रिमूव, और रिमूव कर दिया किसे, अब किसे रिमूव करना है वो आपको यहाँ डालना पड़ेगा। तो ये आपको यहाँ डालना है text underscore file dot T X T.
ठीक है, और इसको डेफिनेटली इन्वर्टेड कॉमर्स के अंदर डालना है, ठीक है, ये आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो, ठीक है। Let's see what will be the output. यहाँ देखना, नोटिस करना, देखो गायब हो गई फाइल, डिलीट हो चुकी है। और देखो रिटर्न करके क्या आ गया, नन आ गया, मतलब ये भी नन रिटर्न करता है, ये भी क्या करता है, ये भी नन रिटर्न करता है। इसको क्लोज कर दूंगा, नीचे आ जाऊंगा, देखो है ना, और यहाँ देखना फाइल क्या है, फाइल है, गायब हो गई ना, बस यही। मतलब आप क्या कर सकते हो, आप जो है पाइथन में, और ये क्या हुआ यार, ये तो यूज करा ही नहीं मैंने, हो सकता है बाई चांस आ गया हो, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आई। तो इस तरीके से मैं ओएस मॉड्यूल को यूज करके मैं अपनी फाइल को रिमूव कर सकता हूँ, रीनेम कर सकता हूँ। सो आई होप ये दोनों फंक्शन आपको समझ में आ गए होंगे कि कैसे कर सकता हूँ, right. I think this is clear, ठीक है। ऑल्दो आपका अभी वीडियो कंप्लीट नहीं हुआ है, वापस चलते हैं अपने वीडियो पे। अभी मेरे पास मतलब रिकॉर्डिंग में आपको दिखाने के लिए प्रैक्टिकल यही था। सो आई होप ये चीज़ आपको समझ में आई होगी, है ना। इसको भी कमेंट कर देता हूँ, सेव करता हूँ, बंद कर देता हूँ, ठीक है। तो अभी फिलहाल के लिए हमारे पास यही था practical के लिए। वापस चलते हैं स्लाइड पे, वीडियो कंप्लीट नहीं हुई, वीडियो कंप्लीट करते हैं, चलिए। ओके गाइस, आई होप आपको यहाँ तक रीनेम और रिमूव समझ में आ गया होगा किस तरीके से आप परफॉर्म कर सकते हो, ठीक है। अब आपकी ऑलमोस्ट सारी जो है एप्लीकेशन है, सॉरी सारी जो चीजें हैं वो खत्म हो गई है टेक्स्ट फाइल की, एक्सेप्ट फॉर वन। मतलब अब हमें क्या करना है, एक एडिशनल चीज करनी है, हमें रीडिंग, राइटिंग और अपेंडिंग पार्ट कैसे ऑल टुगेदर एक साथ परफॉर्म कर सकते हैं वो देखना है, ठीक है। तो हमारा एक पार्ट और बच गया, फिर हमारे टेक्स्ट फाइल के सारे ऑपरेशंस कंप्लीट हो जाएंगे, फिर हम चलेंगे बाइनरी फाइल्स के ऑपरेशंस पे, ठीक है। तो उस वीडियो में बने रहिएगा, वो आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगा। अभी फिलहाल ये पार्ट यहीं तक था, आई होप यहाँ तक चीज आपको समझ में आई होंगी, ठीक है। अब जैसा आप लोगों को पता है कि हमारी एक वेबसाइट है that is magnetbrains dot com, तो गूगल पे टाइप करना है magnet brains डॉट कॉम, जो पहली वेबसाइट है उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ लैंड कर जाओगे, ये हमारा होम पेज है, ठीक है। यहाँ सारी क्लासेस लिस्टेड है, तो कोई भी क्लास आप सिलेक्ट करोगे, जैसे क्लास 12 पे आपने क्लिक किया तो क्लास 12 के सारे कोर्सेज ओपन हो जाएंगे। क्लास 12 को सर्च करो, सॉरी Computer Science को सर्च करो, वॉच नाउ पे क्लिक करोगे तो इसका पूरा वीडियोस ओपन हो जाएंगे। यहाँ पे सारे वीडियोस चैप्टर वाइज लिस्टेड हैं। किसी भी चैप्टर पे आपने क्लिक किया तो उस चैप्टर की सारी वीडियोस ओपन हो जाएंगी, किसी भी वीडियो पे क्लिक किया तो वो वीडियो प्ले हो जाएगी। इस वीडियो में प्ले पॉज का, आगे पीछे का, स्पीड कंट्रोल का, वॉल्यूम कंट्रोल का, सब कुछ ऑप्शन है जो आप यूज कर सकते हो, अपनी पूरी वीडियो कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पे सब कुछ है आपके लिए, except for one thing that is distraction, ठीक है। बाकी ये फ्री ऑफ कॉस्ट प्लेटफॉर्म है, सब कुछ ऑर्गेनाइज्ड है, अच्छे तरीके से सब कुछ है। इनफैक्ट सेम वीडियोस जो यूट्यूब पे वीडियोस है वही वीडियोस यहाँ पर है, ठीक है। तो just this is upon you कि क्या आपको यहाँ पे विजिट करना है, तो इट्स वर्थ इट. आप एक बार विजिट करके देखिए, ट्रस्ट मी, और यू वोंट बी डिसअपॉइंटेड. एक बार विजिट करो, बताओ कि कैसा रहा एक्सपीरियंस, ठीक है। और गाइज अगर आपको हमारे एफर्ट्स पसंद आ रहे हैं, कंटेंट अच्छा लग रहा है, ठीक है, मेहनत अच्छी लगती है, एग्जाम में हेल्प हो रही है इन सब चीज़ों से, प्रैक्टिकली चीज़ें समझ में आ रही हैं, तो हमारे साथ यानी कि Magnet Brains के साथ जुड़े रहिए, बिकॉज हम लाते हैं आपके लिए किंडरगार्टन से क्लास 12 तक हर कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट, हर कोर्स में हम आपके साथ हैं। सो वी एक्सपेक्ट आप भी हमारे साथ इसी तरीके से बने रहेंगे, राइट। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye, thank you very much.